दोस्तों सभी का हमारे यूट्यूब चैनल कानून की वाद में आपका एक बार भी स्वागत है दोस्तों बात करते हैं IPC की दारा 307 IPC की दारा 307 अगर लब जाती तो उस विक्ति को कितने साल की सजा हो सकती है या आजवन का रवाज भी हो सकती है लेकिन दोस्तों आप जान सकते हैं कोई विक्ति अगर इस प्रकार का क्राइम करता है तो उसे कितने साल की सजा होती है लेकिन दोस्तों मेरा सबसे नंबर निवेतन है अगर आप अभी तक हमारे चैनल पे प्लीज नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नए नीड वीडियो की लोटिफिक प्रेसन आपके पास पहुंच सके और सुचना है आपको पास मिल सके तो बात करते अपने टोपि कोई भी वेक्ति अगर इस प्रकार का कृते करता है किया हध्या करने की कोशिश करता है या उसके करने का उद्देच सिवोता, और उस वेक्ति के IPC की सेक्शन 307 लगने पर उस आरोपी को कड़ा से कड़ा कड़ी से कड़ी साजा हो सकती है उस वेक्ति को अगर इस प्रकार की कृट्टे में ट्राइर होने के बाद उस वेक्ति को ना तो जमानत मिल सकती है नहीं उस वेक्ति को नहीं कोर्ट द्वारा जमानत मिलना मुस्किल हो जाती है क्योंकि इस प्रकार का कोई वेक्ति हत्या की कोशिज करता है तो उसे स्यक्षन IPC 307 का आरवपी बनने के बाद उस वेक्ति को कम से कम 10 साल की सजा हो सकती है लेकिन मानलो उस वेक्ति ने जिस वेक्ति पर वार किया है अगर उसे गंबिर चोट है, सिर में या हाथ पेर तूट गए है या गंबिर प्रकार की चोट है तो उस वेक्ति को आजिवन कारावास तक हो सकती है यह इंजिरी पर डिपेंड करती है, एवडेंस पर डिपेंड करती है मान लो, पिर भी अगर उस वेक्ति एकिलाब 307 IPC में मुग्दमा दरज हो गया और उन्होंने धार-धार हतिहार से सिर्फे मारी है उसका यह लक्सेता कि इसे अत्या करनी है तो इस मकसद से अगर वो वेक्ति वार करता है तो उस वेक्ति पर सेक्शन 307 में मुग्दमा दरज होता है और मुग्दमा दरज होने के बाद उस वेक्ति को ना तो जमानत मिलेगी और इस प्रकार के वेक्ति को कड़ी सजा का प्रवधान है सेक्शन 307 में उसे 10 साल की सजा प्लस जुर्माना हो सकता है लेकिन अगर मालो जिस व्यक्ति के इंजरी जयता है चोट जयता है जिससे वो मर सकता है या मनने की संभावना है तो उस व्यक्ति को इस कंडिशन में आज जिवन कारावास तक हो सकती है इसलिए दोस्तों मैंने सेक्शन साथ में आपको स्वस्ट बताया है कि क्या कता है सेक्शन 307 इसलिए दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो दोस्तों इसे लाइक जरूर करें और ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्प्राइब करना नबले